अच्छा, ये बेचने के लिए इसका क्या प्रोसेस है, कैसे ये मछलियाँ बिकेगी?
होलसेलर वाले आते हैं और ले लेते। अभी मछली का रेट 135-40 है होलसेल में, और खुदरा में 160 का मिलता है।
अच्छा। अच्छा, एक सीजन भी आपका चलता है, पैसे की अगर जिन जिन भाइयों के पास कमी है, कितना फिर भी कमाया जा सकता है अगर एक सीजन भी चलता है तो? क्या ये फायदेमंद business है क्या?
बहुत business फायदेमंद है और कम पूंजी वालों के लिए बहुत ज़रूरी है।
अगर आपके पास पैसे का अभाव नहीं होता, अगर पैसा होता तो कितना उम्मीद कर रहे थे कि एक साल में कमाया जा सकता था?
एक साल में हम चार लाख कमाते हैं।
चार लाख कमा सकते थे। अगर आप बेरोजगार हैं तो आपके लिए ये मुंह तोड़ जवाब है। जय हिंद, वंदे मातरम। मैं बीके सिंह स्वागत करता हूं आपके अपने your voice YouTube channel और Facebook पेज पे। और दोस्तों आज हम पहुंच गए हैं एक मछली पालक के पास। कैसे उन्होंने अपना स्टार्ट किया, क्या किया, कितना लागत, कितना मुनाफा, पूरी जानकारी के लिए video में बने रहिएगा दोस्तों। और हम आपको पूरा डिटेल में बताएंगे और आप कैसे जुड़ के बेनिफिट ले पाएंगे। तो चलिए जानकारी के लिए हम मिलते हैं बाबा से। बाबा नमस्कार।
हाँ बोला जाए।
अभी हम जानकारी आपसे चाहते हैं कि ये जो मछली फार्म है कितने एरिया में आपने इसको कवर किया हुआ है?
ए, ए, ए जो है पंद्रह कट्ठा।
पंद्रह कट्ठा में। और दोस्तों आपको बता दूं कि जनवरी में इनका एक video हमने पहले भी शूट किया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाके आप जानकारी ले सकते हैं। उस समय मछलियां उन्होंने नया नया डाला था, छोटी मछलियां थी, शायद अब वो निकलने का समय हो गया।
हाँ, अब पंद्रह से बीस दिन के अंदर में मछली निकल करके बिक जाएगी।
अच्छा, तो यानी कि ये आप कहना चाह रहे हैं कि एक मछली जब डाला जाता है यानी कि साल में दो बार इसमें से मछली निकाला जा सकता है।
देखिए, अगर पूंजी होगा तो हम लोग इसमें से दो बार निकाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास पूंजी की अभाव है तो ए, एक बार निकला, एक बार का लॉस चला गया।
जी। अच्छा। जी।
अगर पूंजी इसमें और दो लाख रुपया मेरे पास होता तो ये जो गड्ढा है, ये गड्ढा, इसमें छोटा छोटा बीज हम डाल देते और ये बीज निकलता उसको बीज डाल देते तो पाँचवा महीना में ये भी बिक जाता, तो हमारा दोबरी आय हो जाता।
जी। जी जी। हाँ। हाँ।
लेकिन पैसे के अभाव में हम लोग मार खा जाते हैं।
अच्छा, तो अगर मैं ये पूछना चाहूँ कि अगर एक सीजन भी आपका चलता है, पैसे की अगर जिन जिन भाइयों के पास कमी है, कितना फिर भी कमाया जा सकता है अगर एक सीजन भी चलता है?
एक सीजन चलता है तो हम दो लाख से कम पैसा नहीं कमाएंगे।
दो लाख रुपया। और आप कितना एरिया में ये खुदाई हुआ है?
हाँ, एक एक पंद्रह कट्ठा।
पंद्रह कट्ठा। पंद्रह कट्ठा में दो लाख का इनकम किया जा सकता है। अब बात करूं मैं मछली की, तो कौन कौन सी मछलियां हैं इसके अंदर?
हाँ, इसमें है रूपचंदा है, ओकरा बाद में रूपचंदा, फरहा, रेहू, प्यासी, प्यासी मछली है।
हाँ। जी, रूपचंदा, फरहा, रेहू और प्यासी, चारों मछलियों को अगर मिक्स करके डाला जाता है तो क्या उससे फर्क नहीं पड़ता?
प्यासी
एक मछली दूसरे मछली को खाती नहीं है क्या?
नहीं नहीं नहीं, वो अपना अपना जगह पर रहती। प्यासी जो है ऊपरी तालाब पर है और रेहू फरहा जो है निचला तालाब पर है, तो इसमें कोई टकराहट नहीं है।
जी। अच्छा। अच्छा अच्छा, तो क्या ये फायदेमंद business है क्या?
हाँ, बहुत business फायदेमंद है और कम पूंजी वालों के लिए बहुत ज़रूरी है कि एक एकड़ में अगर हम लगा देते हैं तो चार से पाँच लाख रुपया हम एक हाँ कमा सकते हैं।
कमा सकते हैं।
वही
तो अगर लागत की बात करें तो कितना इसमें लागत लगेगा?
लागत इसमें लगेगा, अगर हम दो लाख रुपया कमा ले, इसमें लगा देते हैं, दाना खिला देते हैं, तो ये मछली बिकती छः लाख, लेकिन अब संभव नहीं है, इसलिए कि समय बीत गया।
जी। छः लाख में,
अब हम पैंतालीस माने साढ़े चार लाख से पाँच लाख तक रुपया का ये मछली बिक, बिक जाएगा।
साढ़े चार से पाँच लाख, यानी ढाई से तीन लाख रुपए आप इनकम इस, इस तालाब से कर पाएंगे।
हाँ हाँ कर पाएंगे।
और लागत की बात करें तो मोटा मोटी दो लाख रुपए का आपका लागत लगा हुआ है, दो लाख रुपए आपका खर्च हो चुका है।
अभी दो लाख रुपया हमारा खर्च हो
ये निकलेगा कब तक?
दस से पंद्रह दिन में।
अच्छा, ये बेचने के लिए इसका क्या प्रोसेस है, कैसे ये मछलियाँ बिकेगी?
होलसेलर वाले आते हैं और ले ले। अभी मछली का रेट एक सौ पैंतीस चालीस है होलसेल में, और खुदरा में एक सौ साठ का मिलता है, तो वो, वो अपना बेचता है।
अच्छा। अच्छा।
तो कुछ मछलियाँ हमारा दो चार क्विंटल एक सौ साठ का बिक जाएगा, लेकिन और मछली जो है होलसेल में जाएगा तो तीस पैंतीस चालीस, एक सौ तीस पैंतीस।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, एक सौ तीस, एक सौ पैंतीस, एक सौ चालीस। तो क्या वो लोग को बुलाना पड़ता है या आप कैसे, क्या प्रोसेस है?
नहीं नहीं, हम सूचना देते हैं कि हमारे पास मछली तैयार है, तो व्यापारी आते हैं।
अच्छा।
जिस व्यापारी से मेरा सौदा पट गया वो व्यापारी अपना जाल लेके आते हैं, जबकि मेरे पास जाल बड़ा जाल है, तो उस अपना निकालते हैं और यहीं पर जोख कर आ, वो ले जाते हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
और
अच्छा अच्छा, मैं बात करूं कि आप जैसा कह रहे हैं कि ये मुनाफे वाला व्यापार है, मुनाफे वाला बिजनेस है, आपके गांव में इस तालाब के अलावा और लोगों ने तालाब क्यों नहीं खुदवाया?
अभी अभी तालाब खुदाया खुदा है और लोग खुदवा रहे हैं और लोग इस यहाँ रखवारी करना पड़ा, तो हम यहाँ चौबीसों घंटा रहते हैं।
जी। अच्छा। अच्छा।
तो लोग सोचते हैं कि हमसे नहीं संभव नहीं होगा, तो इसलिए भाग रहे हैं।
अच्छा।
दूसरी बात है कि यहाँ किसान है सो कम पूंजी का है, लेकिन कम पूंजी वालों ही के लिए ये तालाब है।
अच्छा। अच्छा, अब से मैं खुदवाने की बात करूं तो इसको कितने समय पहले आपने खुदवाया हुआ है?
आज दो साल हो गया।
दो साल। दो साल में आप कितना इससे अर्निंग कर पाए हैं?
हाँ, डेढ़ लाख रुपये तब की बार बचा था, सब खर्चा बर्चा काट करके।
अच्छा,
अब की बार दो लाख से ऊपर बचेगा, कितना बचेगा?
उम्मीद है कि इस बार दो लाख से ऊपर बचेगा।
दो लाख से ऊपर।
अगर आपके पास पैसे का अभाव नहीं होता, अगर पैसा होता तो कितना उम्मीद कर रहे थे कि एक साल में कमाया जा सकता था?
तो एक साल में हम चार लाख कमाते हैं।
चार लाख कमा सकते थे पंद्रह कट्ठा की जमीन में।
हाँ हाँ।
तो दोस्तों इस video में हमने आपको दिखाया है कि मछली पालन कैसे किया जाए, बाबा ने कैसे कैसे किया है, कितना इन्वेस्टमेंट लगा है और कितने अर्निंग की उम्मीद कर रहे हैं। पैसा अगर होता तो शायद हो सकता था चार से पांच लाख बनाया जा सकता था इस पंद्रह कट्ठा जमीन से, लेकिन अब इनका कहना है कि पैसे के अभाव की वजह से शायद दो लाख रुपए ही कमा पाएंगे इससे। अगर आपके पास भी कुछ पैसा है और इतना ही जमीन नहीं, इससे कम जमीन में है तो भी आप उसमें काम कर सकते हैं। और पिछले video में उन्होंने बताया था कि सारा जो जमीन का खुदाई है सब, सब SUBSIDY से हुआ है, कोई पैसा इन्होंने एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं पे किया हुआ है। अगर आप भी चाहते हैं इस तरह का तालाब खुदवाना, इस तरह की जानकारी, तो डिटेल जानकारी के लिए बाबा का नंबर डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा। और जुड़ना चाहते हैं फार्मिंग बिजनेस से तो जुड़ने के लिए और भी आपके एरिया में लोग जानकार होंगे, पहले उनसे भी जानकारी ले लीजिए, कितना प्रॉफिट, कितना लॉस, कितनी मेहनत, कितना लागत लगेगा, उसके लिए जानकारी आप अपने एरिया के लोकल लोगों से भी जानकारी ले सकते हैं। कौन सी मछली अच्छी है, इसका Training भी होता है, सारी जानकारी के लिए डिटेल में आप नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। और अगर video पसंद आ रहा है और देख रहे हैं हमारे Facebook पे तो Facebook पेज को करिएगा फॉलो, और देख रहे हैं यूट्यूब पे तो चैनल को कीजिएगा सब्सक्राइब गाइस। और अगर video आपको पसंद आया है तो शेयर भी करते रहिए उन लोगों को जिन लोगों को मछली पालन की जानकारी चाहिए। मिलेंगे इस अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।